प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।
उनतीस जून बुधवार। पहला पाठ प्रेरित चरित अध्याय बारह वचन संख्या एक से ग्यारह तक। आप मुझे निश्चय हो गया है कि प्रभु ने मुझे हेरोद के पंजे से छुड़ाया है। राजा हेरोद कलीसिया के कुछ सदस्य पर अत्याचार करने लगा। उसने योहान के भाई याकूब को तलवार के घाट उतार दिया और अब उसने देखा कि यह यहूदियों के अच्छा लगा, तो उसने पेतरुस को भी गिरफ्तार कर लिया। उन दिनों बेखमीर रोटियों का पर्व था। उसने पेतरुस को पकड़वाकर बंदीगृह में डलवाया और उसे चार-चार सैनिकों के चार दलों के पहले पहरे में दे दिया। वह पस्का पर्व के बाद उसे लोगों के सामने पेश करना चाहता था। जब पेतरुस पर इस प्रकार बंदीगृह में पहरा बैठा हुआ था, तो कलीसिया उसके लिए आग्रह के साथ ईश्वर से प्रार्थना करती थी। जिस दिन हेरोद उसे पेश करने वाला था, उसके पहले की रात को पेतरुस दो हथकड़ियों से बंधा हुआ दो सैनिकों के बीच सो रहा था और द्वार के सामने संतरी पहरा दे रहे थे। प्रभु का दूत अचानक आ खड़ा हुआ और कोठरी में ज्योति चमक उठी। उसने पेतरुस की बगल थपथपाकर उससे जगाया और कहा, जल्दी उठिए। इस पर पेतरुस की हथकड़ी गिर पड़ी। तब दूत ने उनसे कहा, कमर बांधिए और चप्पल पहन लीजिए। उसने ऐसा ही किया।
दूत ने फिर कहा, चादर ओढ़कर मेरे पीछे चले आइए। पेतरुस उसके पीछे पीछे बाहर निकल गया। उससे पता नहीं था कि जो कुछ दूत द्वारा हो रहा है वह सच ही है। वह समझ रहा था कि मैं स्वप्न देख रहा हूँ। वे पहला पहरा और फिर दूसरा पहरा पाकर उस लोहे के फाटक तक पहुँचे जो शहर की ओर ले जाती थी। वह उसके लिए अपने आप खुल गया। वह बाहर निकले और गली के छोर तक आए कि दूत अचानक उसे छोड़कर चला गया। तब पेतरुस होश में आकर बोल उठा, अब मुझे निश्चय हो गया है कि प्रभु ने अपने दूतों को भेज भेजकर मुझे हेरोद के पंजे से छुड़ाया और यहूदियों के सारी आशाओं पर पानी फेर दिया। यह प्रभु की वाणी है।
संत मत्ती के अनुसार पवित्र सुसमाचार अध्याय 16 वाक्य 13 से 19 तक। ईसा ने कैसरिया फिलिप्पी प्रदेश पहुंचकर अपने शिष्यों से पूछा, मानव पुत्र कौन है? इस विषय में लोग क्या कहते हैं? उन्होंने उत्तर दिया, कुछ लोग कहते हैं यूहन्ना बपतिस्ता, कुछ लोग कहते हैं एलियस, और कुछ लोग कहते हैं यिर्मयाह अथवा नबियों में से कोई। इस पर ईसा ने कहा, और तुम क्या कहते हो कि मैं कौन हूं? सीमोन पेतरुस ने उत्तर दिया, आप मसीह हैं, आप जीवंत ईश्वर के पुत्र हैं। इस पर ईसा ने उससे कहा, सीमोन योनस के पुत्र, तुम धन्य हो, क्योंकि किसी निरे मनुष्य ने नहीं, बल्कि मेरे स्वर्गिक पिता ने तुम पर यह प्रकट किया है। मैं तुमसे कहता हूं कि तुम पेतरुस अर्थात चट्टान हो, और इस चट्टान पर मैं अपनी कलीसिया बनाऊंगा, और अधोलोक के फाटक इसके सामने टिक नहीं पाएंगे। मैं तुम्हें स्वर्गराज की कुंजियां प्रदान करूंगा। तुम पृथ्वी पर जिसका निषेध करोगे, स्वर्ग में भी उसका निषेध रहेगा, और पृथ्वी पर जिसकी अनुमति दोगे, स्वर्ग में भी उसकी अनुमति रहेगी। यह प्रभु का दिव्य सुसमाचार है। ख्रिस्त प्रभु की जय। मेरे प्रिय भाई और बहनों, आज हम दो महान संतों का पर्व मनाते हैं, और वे संत हैं संत पेतरुस और पौलुस।
इन्हें कलीसिया के खंबे माना जाता है। पेतरुस और पौलुस कलीसिया के खंबे थे। पेतरुस का पुराना नाम था सीमोन, और सीमोन बेतसैदा के रहने वाले थे, लेकिन बाद में जाकर वह कफरनहूम में रहने लगे। सीमोन पेशे से मछुए थे। सुसमाचार में हमें पढ़ने को मिलता है कि कैसे प्रभु यीशु ने सीमोन को बुलाया। सीमोन और अपना भाई अंद्रेस जाल बिछाए हुए थे मछली पकड़ने के लिए समुद्र में। प्रभु यीशु ने उनसे कहा, मेरे पीछे चले आओ, मेरा अनुसरण करो। और उन्होंने जाल को समुद्र में छोड़ दिया और यीशु का अनुसरण किया। पेतरुस प्रभु यीशु के बारह प्रेरितों में से एक थे। इतना ही नहीं, प्रभु यीशु के करीब तीन शिष्य बराबर रहा करते थे, उनमें से पेतरुस एक थे। आज के सुसमाचार में आपने सुना कि प्रभु यीशु कैसरिया फिलिपी पहुंचते हैं और उन्होंने शिष्यों से सवाल किया कि मानव पुत्र कौन है, इस विषय में लोग क्या कहते हैं। और उन्होंने उत्तर दिया, कुछ लोग कहते हैं यूहन्ना बपतिस्ता, कुछ कहते हैं एलियस, और कुछ कहते हैं यिर्मयाह अथवा नबियों में से कोई। इस पर ईसा ने कहा, और तुम क्या कहते हो कि मैं कौन हूं? सीमोन पेतरुस ने उत्तर दिया, आप मसीह हैं, आप जीवंत ईश्वर के पुत्र हैं। इस पर ईसा ने उससे कहा, सीमोन योनस के पुत्र, तुम धन्य हो, क्योंकि किसी निरे मनुष्य ने नहीं बल्कि मेरे स्वर्गिक पिता ने तुम पर यह प्रकट किया है। प्रभु यीशु ने शिष्यों से पूछा कि मेरे बारे में लोग क्या कहते हैं। शिष्य बहुत उतावले थे, उत्साहित थे और उन्होंने जवाब दिया। लेकिन जब प्रभु ने एक व्यक्तिगत सवाल किया कि तुम, तुम्हारे लिए मैं कौन हूं, तुम क्या कहते हो कि मैं कौन हूं, सुसमाचार में बताता है कि पेतरुस ने कहा कि आप जीवित ईश्वर के पुत्र हैं, आप मसीह हैं। मेरा विश्वास है कि सभी शिष्य मौन थे, लेकिन पेतरुस बोल उठते हैं। पेतरुस के अंदर एक सरलता थी, एक सहजता थी। पवित्र आत्मा की क्रियाशीलता के लिए ये सहजता और सरलता अनिवार्य है। हम यूहन्ना के सुसमाचार के अध्याय इक्कीस में पढ़ेंगे, पेतरुस और अन्य शिष्य प्रभु यीशु की मृत्यु के बाद मछली पकड़ने जाते हैं। रात भर परिश्रम किए, लेकिन एक भी मछली पकड़ नहीं पाए। सवेरे प्रभु यीशु तट पर आते, पुनर्जीवित यीशु तट पर आते हैं और उन्हें आदेश देते हैं कि दाहिने तरफ जाल बिछाओ। और शिष्यों ने ऐसा ही किया, ढेर सारी मछलियां पकड़ी। और यूहन्ना ने कहा कि ये जरूर प्रभु हैं। इतना सुनते ही पेतरुस अपना कपड़ा पहन लेता है, क्योंकि वह नंगा था। कपड़ा पहन लेता है और पानी में कूद पड़ता है, यीशु के चरण पास आ जाता है। पेतरुस के अंदर एक सहजता थी, एक सरलता थी। शायद यही कारण है कि पवित्र आत्मा ने पेतरुस को इस्तेमाल किया ताकि वो घोषित करे कि आप ईश्वर के पुत्र हैं, आप मसीह हैं।
प्रभु यीशु का क्या जवाब था? प्रभु ने कहा, सीमोन, मैं तुमसे कहता हूं, तुम पतरस हो, पेतरुस हो, चट्टान हो, केफस हो, और इस चट्टान पर मैं अपने कलीसिया का निर्माण करूंगा। प्रभु यीशु ने उस समय सीमोन को एक नया नाम दिया, पेतरुस, पतरस, अर्थात चट्टान, विश्वास की चट्टान। और इस प्रकार प्रभु यीशु ने पेतरुस को शिष्यों का अगुआ बनाया। और पेतरुस के अधिकार को सुसमाचार में हम पढ़ते हैं, शिष्यों ने स्वीकार भी किया, अंगीकार किया। यूहन्ना के सुसमाचार के अध्याय 20 में पढ़ेंगे कि जब मरियम मगदलीना कब्र के पास गई और यीशु की लाश नहीं पाई तो दौड़ती हुई शिष्यों के पास आती है और कहती है कि उन्होंने यीशु की लाश को ले गए हैं। और पेतरुस और यूहन्ना दोनों दौड़ पड़ते हैं। वचन में लिखा हुआ यूहन्ना लिखते हैं कि यूहन्ना पहले पहुंच गया लेकिन कब्र के अंदर नहीं गया, पेतरुस को जाने दिया। यानी पेतरुस की आधिकारिकता को यूहन्ना ने स्वीकार किया। इसी प्रकार प्रेरित चरित्र के अध्याय 1 में आप पढ़ेंगे, पेतरुस खड़ा हो जाता है शिष्यों के सामने और कहता है कि प्रभु यीशु ने 12 प्रेरित नियुक्त, नियुक्त किए थे, उनमें से एक यूदास इस्करियोती ने यीशु को पकड़वाया और वो आत्महत्या कर चुका है। हमें उसका स्थान लेने के लिए कुछ चुनना है। पेतरुस उस सभा की अध्यक्षता करता है। पेतरुस को अधिकार दिया गया और समुदाय ने, कलीसिया ने उस अधिकार को अंगीकार किया। उसी तरह प्रेरित चरित्र के अध्याय 2 में हम पढ़ेंगे, जब पेंतेकोस्त के दिन शिष्य पवित्र आत्मा से भर गए और वे प्रभु की स्तुति और आराधना करने लगे, सुनने वालों ने सोचा कि इन्होंने मदिरा पी रखी है। तो पेतरुस खड़ा हो जाता है सबके सामने यरूशलेम मंदिर में और सबकी ओर से सुसमाचार की घोषणा करते हैं। पेतरुस को अधिकार दिया गया और कलीसिया ने उस अधिकार को स्वीकार किया, अंगीकार किया। दूसरी तरफ हम पढ़ते हैं पौलुस के बारे में। पौलुस एक कट्टर यहूदी थे, एक फरीसी थे। प्रसिद्ध धर्मगुरु गमालियल के अधीन रहकर धर्म शिक्षा को प्राप्त किया था। उन्होंने यहूदी धर्म के ग्रंथ का अध्ययन किया था। पौलुस ने प्रभु यीशु के शिष्यों को यहूदी धर्म के विरोधी और विद्रोही समझ लिया था और इसीलिए उन्होंने उन पर आक्रमण किया, उन पर अत्याचार किया। प्रेरित चरित्र के अध्याय 9 में आप पढ़ेंगे कि किस तरह पौलुस ने मसीहियों पर अत्याचार किया था। अध्याय 22 में, प्रेरित चरित्र अध्याय 22 में पौलुस स्वयं घोषित करते हैं कि मैंने किस तरह मसीहियों को, प्रभु यीशु के शिष्यों को घसीट घसीट कर बंदीगृह में डलवा दिया था।
और वो दमिश्क की ओर जा रहा था यही कार्य करने के लिए। मार्ग में प्रभु यीशु प्रकट हो जाते हैं। वहां पर पौलुस बदल जाते हैं। वही पौलुस जो सुसमाचार का विरोधी था, शिष्यों को के ऊपर अत्याचार करता था, वही पौलुस अब सुसमाचार का उद्घोषक बन जाता है। पौलुस ने चारों ओर घूम घूम कर सुसमाचार की घोषणा की। पेतरुस ने यहूदियों के बीच सुसमाचार की घोषणा की, तो पौलुस ने गैर यहूदियों के बीच में सुसमाचार की घोषणा की। प्रेरित चरित पढ़िए कि पौलुस सुसमाचार की घोषणा के लिए कितना प्रयास करता है, कितनी मेहनत करता है, कितने जोखिमों का सामना करता है, कितनी बार जेल में डाला जाता है, कितनी बार कोड़े खाता है, कितनी रातें बिना सोए बिताता है, समुद्र में बिताता है। प्रेरित चरित बहुत सुंदर उदाहरण है पौलुस के अंदर जो सुसमाचार की घोषणा के लिए उत्साह था उसके लिए। और वही पौलुस बहुत सुंदर सुंदर पत्र लिखते हैं। पौलुस के पत्रों को पढ़िए, कितना गहरा अध्ययन किया उसने प्रभु यीशु की शिक्षाओं पर। एक विश्वासी के लिए आवश्यक हर एक बात पर, विश्वास के बारे में, पारिवारिक जीवन के बारे में, धर्म ग्रंथ के बारे में, सुसमाचार के प्रसार की आवश्यकता के बारे में, धर्माध्यक्षों के बारे में, अगुओं के बारे में, एक एक विषय पर, आवश्यक विषय पर पौलुस लिखते हैं। पौलुस बदल गए। पौलुस यीशु के लिए जिए, सुसमाचार के लिए जिए। देखिए उनके पत्रों को पढ़िए। रोमी अध्याय 8 वाक्य 35 में वो कहते हैं, कौन हमें मसीह के प्रेम से अलग कर सकता है। गलातियों के पत्र के अध्याय 6 वाक्य 14 में वो कहते हैं कि मैं तो संसार के लिए मर गया और संसार मेरे लिए मर गया है। गलातियों के पत्र के अध्याय 2 वाक्य 20 में कहते हैं, अब से मैं नहीं बल्कि मसीह मुझ में जीता है। तो हम देखते हैं कि एक तरफ पेतरुस विश्वास में दृढ़, विश्वास की चट्टान, और दूसरी तरफ पौलुस जो उस विश्वास की उद्घोषणा में लगे हुए हैं। पेतरुस विश्वास की चट्टान थे, विश्वास के दृढ़ चट्टान थे, तो दूसरी तरफ पौलुस सुसमाचार के उद्घोषक थे। सुसमाचार की उद्घोषणा के लिए, सुसमाचार के प्रचार के लिए जो उत्साह की आग उनमें थी, उस आग को हम देख सकते हैं। देखिए, हम विश्वासियों के लिए दोनों, दोनों संत महान उदाहरण हैं। पेतरुस विश्वास के लिए उदाहरण है, तो पौलुस सुसमाचार प्रचार के लिए उदाहरण है।
हम विश्वासियों को सिर्फ विश्वासी बने रहना नहीं चाहिए। सिर्फ विश्वास का पालन करना, विश्वास के कार्यों को करना, एक विश्वासी के रूप में जीना, बल्कि हमारे अंदर जिस तरह पौलुस के अंदर सुसमाचार की घोषणा का उत्साह था, आग थी, उसी तरह हमारे अंदर भी सुसमाचार की घोषणा की आग होनी चाहिए। एक तरफ हम देखते हैं कि पेत्रुस जो अधिकार रखते थे, पेत्रुस के अंदर कलीसिया में अधिकार था। दूसरी तरफ हम देखते हैं पौलुस में पवित्र आत्मा का सामर्थ्य था। अधिकार और सामर्थ्य दोनों आवश्यक है। सामर्थ्य का इस्तेमाल करने के लिए अधिकार की जरूरत है। कलीसिया में भी अधिकार की भी जरूरत है, साथ ही साथ सामर्थ्य की भी जरूरत है। पवित्र आत्मा की क्रियाशीलता, पवित्र आत्मा के सामर्थ्यपूर्ण कार्यों की भी जरूरत है। सुसमाचार की घोषणा के कार्य में केवल अधिकार और ज्ञान काफी नहीं है। ज्ञान और अधिकार के साथ साथ पवित्र आत्मा की कृपाओं, पवित्र आत्मा के क्रियाशीलता की आवश्यकता है, पवित्र आत्मा के वरदानों की भी आवश्यकता है। पेत्रुस और पौलुस आज कलीसिया के लिए सुंदर नमूने के रूप में रखे जा रहे हैं। आज हम उनका पर्व मनाते हैं। आज कलीसिया हमारे सामने पेत्रुस और पौलुस का नमूना रखते हैं। हम प्रभु से प्रार्थना करें कि प्रभु पेत्रुस की तरह मेरे विश्वास को बढ़ाइए और दृढ़ बनाइए, चट्टान जैसे बनाइए। हम प्रभु से प्रार्थना करें कि प्रभु पौलुस की तरह सुसमाचार की घोषणा के उत्साह से, आग से मेरे हृदय को भरिए। हम प्रभु से प्रार्थना करेंगे कि प्रभु जिस तरह पेत्रुस अधिकार रखते थे उसी तरह प्रभु के ज्ञान का अधिकार हम रखें। साथ ही साथ पौलुस की तरह पवित्र आत्मा के सामर्थ्य, पवित्र आत्मा की चमक को रखें। कलीसिया ने जानबूझकर इन दोनों संतों को एक साथ हमारे सामने रखा है। अक्सर हम हर रोज एक एक संत का पर्व मनाते हैं और विशेष करके दो महान संतों को एक साथ रखते हुए कलीसिया हमारे सामने कुछ महत्वपूर्ण बातें रखना चाहती हैं, जो अभी अभी आप, मैंने आप, आपको बताया। हम प्रार्थना करेंगे इन महान संतों के पर्व पर संत पेत्रुस और पौलुस की विशेष मध्यस्थता द्वारा हम प्रार्थना करेंगे कि प्रभु जिस तरह पेत्रुस और पौलुस को तूने अपने विश्वास और विश्वास की घोषणा के लिए उत्साह से भर दिया, हमें भी भर दीजिए। हमें भी पेत्रुस की तरह सहज बनाइए, हमें भी पौलुस की तरह उत्साही बनाइए, हमें भी पेत्रुस की तरह खुले मन के बनाइए, हमें भी पौलुस की तरह खुले दिल के बनाइए। दोनों कलीसिया के लिए उदाहरण है, आदर्श है, नमूना है। आज हम प्रार्थना करेंगे। आइए हम प्रार्थना करें। अपनी आंखें बंद कीजिए।
प्रभु यीशु धन्यवाद देते हैं आज के सुंदर दिन के लिए। संत पेत्रुस और पौलुस के महान उदाहरण के लिए धन्यवाद देते हैं। धन्यवाद देते हैं उनके व्यक्तित्व के लिए। पेत्रुस एक साधारण सा मछुआ था, लेकिन तूने उनको एक बहुत महान उद्घोषक, एक महान सामर्थ्यपूर्ण और महान अगुआ बनाया। तूने उनके कंधे पर अधिकार रखा। पौलुस कलीसिया का विरोधी था, सुसमाचार का विरोधी था, लेकिन तूने उनको एक महान सुसमाचार के प्रचारक बनाया। हमारे भी जीवन को बदल दीजिए, हमें भी तेरे राज्य के योग्य बनाइए, हमें भी सुसमाचार की उद्घोषणा और प्रचार के उत्साह से भरिए, हमें भी विश्वास की दृढ़ता प्रदान कीजिए। हे प्रभु यीशु, इन वचनों को सुनने वाले मेरे भाई बहनों को आशीर्वाद दीजिए। आज का संपूर्ण दिन उनके लिए कृपा का दिन हो, आशीष का दिन हो। संत पेत्रुस और पौलुस की विशेष मध्यस्थता द्वारा उनके जीवन में बड़े-बड़े चिन्ह और चमत्कार प्रकट हो जाएं, रोगों से मुक्ति मिले, अलग-अलग प्रकार के बंधनों से आज़ादी मिले। हमारी इस प्रार्थना को ग्रहण कर, आमीन।
प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।